Berlin, ये सीरीज money heist वाले टाइमलाइन के कुछ समय पहले की कहानी है, जहां पर हम खासकर Berlin की स्टोरी के बारे में जान पाएंगे और Berlin के एक और खतरनाक से चोरी को देख पाएंगे। तो शुरू करते हैं Berlin series के एपिसोड वन को। तो welcome back to Summeriya and let's get started. Berlin episode one. इस एपिसोड की शुरुआत में हम Berlin को देख पाते हैं जिसका तीसरा तलाक हो रहा था, मतलब Berlin की तीसरी बीवी उसे छोड़कर जा रही होती है और इस वजह से Berlin काफ़ी दुखी हो जाता है। लेकिन इसी दुख में वो जाता है चोरी करने के लिए और चोरी करने के लिए हम Berlin के नए नवेले टीम को देख पाते हैं। तो इस टीम में पांच मेंबर्स थे। सबसे पहले मेंबर है केला, जो कि एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है और इसे हम हैकर भी कह सकते हैं। उसके बाद है रियो, जो कि किसी भी तरीके के ताले को खोल सकता है। और उसके बाद है दामियान, जो कि है प्रोफेसर। ये सच में एक प्रोफेसर हैं और साथ ही में मास्टरमाइंड भी। वो कैसे चोरी करना है, क्या करना है, सब कुछ यही प्लान करते हैं। और उसके बाद है ब्रूस, जिसके पास हर तरीके के हथियार होते हैं, मतलब बॉम्ब्स, गन्स, जो भी हथियार चाहिए इसके पास मिल जाता है। और आखिरी मेंबर ऑब्वियसली Berlin है। तो अब ये पांचों मिलकर चोरी करने के लिए जाते हैं। तो ये लोग एक घर के अंदर जाते हैं, किसी अमीर आदमी के घर पे, जहां पर ये फैमिली डिनर कर रही होती है। तो Berlin यहाँ पर इनसे पूछता है कि इस घर का मालिक कौन है। तो Berlin इस घर के मालिक को बताता है कि हमें इस घर का सर्च वारंट मिला है, हमें यहाँ पर तलाशी लेनी है। तो Berlin इस घर के मालिक के साथ इस घर के तिजोरी के पास जाता है चेक इन करने के लिए। और Berlin यहाँ पर देख पाता है कि इस घर के मालिक के पास बहुत सारे पुराने एंटीक पीसेस हैं, मतलब पुराने ज़माने के बहुत सारे सामान यहाँ पर पड़े होते हैं। और ये सारे पुराने और महंगे सामान इस घर के मालिक ने स्मगलिंग करके अपने घर पे रखे हुए थे। तो अब Berlin इस घर के मालिक से कहता है कि मैं पुलिस वाला नहीं हूँ, पर तुम्हारे इस राज को छुपाने के लिए मुझे तुम्हारा एक सामान चाहिए। ये कहकर Berlin एक पुराना सा ग्लास उठाता है, मतलब पुराने ज़माने का एक प्याला उठाता है और इस घर से आराम से निकल जाता है। और ये घर वाला भी पुलिस कंप्लेन नहीं करता, क्योंकि इसे पता है अगर ये पुलिस कंप्लेन करेगा तो ये खुद भी फंस जाएगा। तो इसी तरीके से पहली चोरी यहाँ पर कामयाब हो जाती है, लेकिन ये चोरी तो बस एक शुरुआत थी। अब हम इसके बाद देख पाते हैं कि Berlin अपने टीम में एक और नई लड़की को ज्वाइन करता है और इस लड़की का नाम है कैमरॉन। पर इस लड़की की कोई खासियत नहीं है, फिलहाल तो हमें यही पता है कि वो थोड़ी बहुत पागल है। तो अब Berlin और प्रोफेसर मिलकर एक और नई चोरी करने के बारे में बात करते हैं और इस वाले चोरी में वो 40 मिलियन यूरोस चुराने वाले थे। तो Berlin बताता है कि स्पेन के एक ऑक्शन हाउस में चौंतीस शहरों की महंगे महंगे सामान या फिर कह लो महंगे ज्वेलरीज आने वाले हैं एक ही ऑक्शन हाउस में। तो अब Berlin का प्लान था किसी तरीके से उस ऑक्शन हाउस के कमरे तक पहुंचना और उन सारे ज्वेलरीज को चुरा लेना। लेकिन अब उस ऑक्शन हाउस के कमरे तक पहुंचने के लिए इनको एक खुदाई करना था। तो Berlin कहता है कि वो एक टनल बनाएंगे, वो खुदाई करके एक टनल बनाएंगे उस ऑक्शन हाउस के कमरे तक और आराम से वो उस ऑक्शन हाउस के कमरे से सारे ज्वेलरीज वगैरह चुरा लेंगे। खैर अब प्लान तो सेट था, लेकिन एक छोटी सी प्रॉब्लम थी। दरअसल चौंतीस शहरों से जो महंगे सामान ऑक्शन हाउस में आने वाले हैं वो सारे महंगे सामान एक बारी में ऑक्शन हाउस में नहीं आएंगे। तो Berlin को ये कैसे पता चलेगा कि वो चौंतीस शहरों के जो महंगे सामान हैं वो ऑक्शन हाउस में कब आ रहे हैं और कब जा रहे हैं? तो Berlin बताता है कि उसी ऑक्शन हाउस का एक डायरेक्टर है जिसको पता है कि वो सारे महंगे सामान कब ऑक्शन हाउस में आने वाले हैं। तो अब Berlin की टीम उसी ऑक्शन हाउस के डायरेक्टर के घर पे जाते हैं, चोरी छिपे यहाँ पर ताला वगैरह तोड़ते हैं और कमरे के अंदर घुसते हैं और यहाँ पर ये बहुत सारे कैमरास छुपा देते हैं और माइक्रोफोन्स वगैरह लगा देते हैं ताकि जब ऑक्शन हाउस का डायरेक्टर घर पे आए और बातचीत वगैरह करे तब सारी बातचीत और सब कुछ Berlin को पता चल सके, Berlin सब कुछ सुन पाए। खैर अब Berlin की टीम यहाँ पर कैमरास और माइक्रोफोन्स वगैरह इंस्टॉल कर देती है। उसके बाद और उसके बाद हम रियो को देख पाते हैं। रियो जो कि किसी भी तरीके के ताले को खोल सकता है, लेकिन अब ये रियो टीम में आई हुई नई लड़की कैमरॉन को देखकर फिसल जाता है। मतलब काइंड ऑफ रियो कैमरॉन की तरफ अट्रैक्ट हो रहा था। लेकिन Berlin को यह बात पता चल जाती है कि रियो कैमरॉन की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है। तो Berlin रियो को जाकर समझाता है कि देखो वो लड़की आधी पागल है और उससे किसी भी तरीके का रिलेशनशिप रखना तुम्हारे लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होगा, तो तुम उससे दूर रहो। तो इसके बाद रियो कैमरॉन से मिलने के लिए जाता है और कैमरॉन को समझाता है कि देखो मैं तुम्हारे तरफ अट्रैक्ट नहीं हो रहा, बल्कि तुम मुझे अपने तरफ अट्रैक्ट कर रही हो, लेकिन तुम्हारे और मेरे बीच में कुछ नहीं हो सकता, तो मुझसे तुम दूर रहना। यह कहकर रियो कैमरॉन से अपनी दूरी बना लेता है।
खैर, अब ऑक्शन हाउस तक सुरंग खोदने के लिए वो एक चर्च तक पहुंचते हैं।
दरअसल इस वाले चर्च के नीचे एक टनल है, जिस टनल के जरिए वो आराम से खुदाई करके ऑक्शन हाउस के कमरे तक पहुंच सकते थे। और यहाँ पर Berlin और उसकी पूरी टीम हिस्टोरियन बनकर इस चर्च में आई होती है और इस चर्च के फादर से मिलकर वो कहते हैं कि हम हिस्टोरियंस हैं और हमें पता चला है कि आपके चर्च के नीचे बहुत ही पुराने एंटीक सामान गड़े हुए हैं। लेकिन अब इस चर्च के फादर को यकीन दिलाने के लिए कि ये सारे हिस्टोरियंस हैं, इसके लिए केला जो कि एक हैकर है वो इंटरनेट पर बहुत सारे फेक पेजेस क्रिएट करती है और सारे फेक पेजेस में वो यही दिखाती है कि Berlin और उसकी पूरी टीम हिस्टोरियंस हैं जो कि जगह-जगह जाकर पुराने एंटीक सामानों को खोद कर निकालती है। तो अब ये फादर भी ऑनलाइन में उन्हीं सारे पेजेस को देखकर यकीन कर लेता है कि Berlin और उसकी ये जो टीम है वो हिस्टोरियंस हैं और उसके चर्च के नीचे सच में कोई महंगा सामान हो सकता है। तो अब Berlin और उसकी पूरी टीम फादर के साथ इस चर्च के तहखाने में जाते हैं और यहाँ पर वो मशीन के ज़रिए चेक करने लगते हैं कि ज़मीन के नीचे कोई महंगा सामान है कि नहीं। और यहाँ पर वो झूठ मूठ का नाटक करते हैं और फादर को यकीन दिलाते हैं कि इस तहखाने के नीचे कोई महंगा सामान छिपा पड़ा है। तो अब Berlin इस फादर से परमिशन मांगता है कि हमें यहाँ पर खुदाई करनी है और खुदाई करके हम देखना चाहते हैं कि यहाँ पर हमें कोई महंगा सामान मिल सकता है कि नहीं। और फादर भी लालच में आकर Berlin को परमिशन दे देता है।
और अब दूसरी तरफ
ऑक्शन हाउस के डायरेक्टर के घर पे बहुत सारे कैमराज और माइक्स तो इंस्टॉल हो चुके थे। तो अब Berlin उन्हीं कैमराज के जरिए डायरेक्टर के घर पे देखने लगता है कि वहाँ पर क्या चल रहा है। तो यहाँ पर Berlin उसी डायरेक्टर की वाइफ को देख पाता है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि डायरेक्टर और उसकी वाइफ के बीच में कुछ अच्छी नहीं बन रही, मतलब उनका रिश्ता कुछ अच्छा नहीं चल रहा।
और Berlin की एक बुरी आदत आपको पता होगी कि Berlin लड़कियों के सामने पिघल जाता है। तो यहाँ पर Berlin इसी डायरेक्टर की वाइफ को देखकर पिघल जाता है और अब मन ही मन Berlin इससे प्यार कर बैठता है और अब Berlin इसी डायरेक्टर की वाइफ का पीछा करने लगता। तो जब ये डायरेक्टर की वाइफ एक बार में गाना गाने के लिए जाती है तब Berlin इसके पीछे पीछे जाता है और इसका गाना वगैरह सुनता है और अब Berlin इसके प्यार में अंधा हो चुका था। खैर अब दूसरी तरफ हम Berlin की टीम को देख पाते हैं जो चर्च के नीचे तहखाने में खुदाई करने वाले थे, लेकिन अब ज़्यादा खुदाई करने के लिए चर्च के फादर की परमिशन की ज़रूरत थी जो कि Berlin को नहीं मिली थी। मतलब ज़्यादा खुदाई करने की परमिशन Berlin को नहीं मिली थी। तो अब फादर को मनाने के लिए Berlin ने जो पहली चोरी की थी जिसमें उसने एक पुराने प्याले को चुराया था, Berlin की टीम उसी प्याले को लेकर चर्च के तहखाने में जाते हैं और चुपके से उस प्याले को ज़मीन में दफना देते हैं और ऐसा नाटक करते हैं कि जैसे कि वो प्याला उसी चर्च के नीचे दफनाया हुआ था। और फिर वो चर्च के फादर को नीचे बुलाते हैं तहखाने में और दिखाते हैं कि देखिए फादर, आपके चर्च के नीचे हमें ये पुराना सामान गड़ा हुआ मिला है। और ऑब्वियसली ये देखकर फादर लालच में आ जाते हैं। फादर को लगता है कि उनकी इस चर्च के नीचे और भी बहुत सारा कीमती सामान गड़ा हुआ होगा और ये सोचकर फादर अब Berlin और उसकी टीम को और ज़्यादा खुदाई करने की परमिशन दे देता है। और फादर इतना लालची हो चुका था कि वो खुदाई करने के लिए खुद ही मशीन लेकर आता है और Berlin की टीम को देता है। खैर अब हम Berlin को देख पाते हैं जो कि प्रोफेसर के पास आता है और प्रोफेसर को अपने प्यार के बारे में बताता है। Berlin प्रोफेसर को बताता है कि उसे ऑक्शन हाउस के डायरेक्टर की वाइफ से प्यार हो गया है और ये सुनकर प्रोफेसर Berlin को समझाता है कि देखो, हम जिस डायरेक्टर के ऑक्शन हाउस में चोरी करने वाले हैं उसी की वाइफ से तुम्हें प्यार करने की क्या ज़रूरत थी। हमने बहुत समय से इस चोरी को प्लान किया है, तो प्लीज़ अब इसे बर्बाद होने मत दो।
लेकिन Berlin मानने वाला नहीं था। Berlin प्यार के मामले में बहुत कमज़ोर था और वो प्यार के लिए चोरी को भी सैक्रिफाइस कर सकता था। खैर, अब हम Berlin को देख पाते हैं जो कि डायरेक्टर की वाइफ को पटाने का एक प्लान बनाता है। Berlin अपने साथ रियो को लेकर जाता है। Berlin देखता है कि डायरेक्टर की वाइफ एक बार के अंदर जा रही है, तो अब Berlin रियो को बार के बाहर रुकने के लिए कहता है और थोड़ी देर बाद बार के अंदर आने के लिए कहता है। तो अब हम Berlin को देख पाते हैं जो कि बार के अंदर जाता है और डायरेक्टर की वाइफ के पास बैठकर उससे बातें करने की कोशिश करता है। तो अब Berlin डायरेक्टर की वाइफ से कहता है कि मैं आपके गाने के चॉइस को पता लगा सकता हूँ। तो ये डायरेक्टर की वाइफ कहती है ठीक है, बताओ मेरा मनपसंद गाना कौन सा है। तो Berlin कहता है कि मैं एक नहीं बल्कि दो बताऊंगा। तो Berlin यहाँ पर दो गानों का नाम लेता है। दरअसल Berlin को पहले से पता था कि ये डायरेक्टर की वाइफ कौन से गाने को पसंद करती है, तो Berlin आराम से गेस कर लेता है कि डायरेक्टर की वाइफ को कौन सा गाना पसंद है और ये जानकर डायरेक्टर की वाइफ इम्प्रेस हो जाती है कि इसे तो सब कुछ पता है। खैर फिर जब ये थोड़ी बहुत बातें करते हैं उसके बाद रियो इस बार के अंदर आता है और रियो ऐसे नाटक करता है जैसे कि Berlin उसका पुराना साथी हो। तो यहाँ पर Berlin का ये सब कुछ प्लान था कि रियो थोड़ी देर बाद उसका पुराना दोस्त बनकर आएगा। दरअसल Berlin का प्लान था कि वो डायरेक्टर की वाइफ से बस थोड़ी सी बातें करेगा और इसी से उसे पता चल जाएगा कि डायरेक्टर की वाइफ Berlin को पसंद करने लगी है या फिर नहीं। लेकिन फिर Berlin और डायरेक्टर की बातें जब ख़त्म हो जाती है तब डायरेक्टर की वाइफ चुपचाप बाहर से बाहर चली जाती है। तो अब Berlin को लगता है कि उसका प्लान तो फेल हो गया, मतलब डायरेक्टर की वाइफ को पटाने का प्लान फेल हो गया। खैर अब हम दूसरी तरफ Berlin की टीम को देख पाते हैं जो कि चर्च के तहखाने में अभी भी खुदाई कर रही होती है और यहाँ पर हम केला जो कि हैकर है और ब्रूस जिसके पास गन्स वगैरह होते हैं, इन दोनों को देख पाते हैं। ये दोनों आपस में थोड़ी सी बातें कर रहे होते हैं, मतलब इन दोनों के बीच में भी कोई चक्कर चल सकता है आगे, ऐसा मेरा मानना है। खैर अब इनको चर्च के तहखाने के नीचे एक पुराना कब्रिस्तान मिलता है और इसी कब्रिस्तान के ज़रिए वो ऑक्शन हाउस के कमरे तक पहुंच सकते थे, मतलब यहीं से अब उनको आगे खुदाई करनी थी। तो ये लोग खुदाई करना चालू कर देते हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद वो लालची फादर वापस से तहखाने में आता है और कहता है कि मेरे चर्च के नीचे जो वो महंगा प्याला मिला था वो प्याला मैं अपने डीन को दिखाने जाना चाहता हूँ जो कि पेरिस में है। दरअसल ये फादर इस महंगे प्याले को लेकर पेरिस जाना चाहते थे, लेकिन अगर ये फादर गलती से भी इस वाले प्याले को लेकर पेरिस जाते ये जांच कराने के लिए कि ये प्याला पुराना है कि नहीं, महंगा है कि नहीं और कौन से समय का है, तो आराम से ये बात पता चल जाता कि ये प्याला इस चर्च के नीचे से नहीं बल्कि कहीं और से मिला था। तो अब प्रोफेसर यहाँ पर फादर को बार-बार मना करते हैं कि आप इस प्याले को लेकर नहीं जा सकते, जब तक हम खुद खुदाई कंप्लीट नहीं करते तब तक इस प्याले को लेकर आप कहीं पे भी जांच कराने के लिए नहीं ले जा सकते। लेकिन ये फादर मानने को तैयार नहीं था। ये फादर काफ़ी लालची था, चूँकि इस प्याले को लेकर पेरिस जाने के लिए निकल पड़ता है। तो अब इसी तरीके से Berlin की इस पूरी टीम के ऊपर काफ़ी खतरा था, मतलब उनका ये जो चोरी करने का प्लान था ये फ्लॉप हो सकता था। लेकिन दूसरी तरफ हम Berlin को देख पाते हैं जो कि अभी भी कैमरे से डायरेक्टर की वाइफ को देख रहा था। तो अब Berlin को पता चलता है कि डायरेक्टर बाहर कहीं जाने वाला है और डायरेक्टर की वाइफ किसी बार में जाकर या फिर कहीं जाकर गाना गाने वाली है। मतलब Berlin को एक और मौका मिलता है डायरेक्टर की वाइफ को पटाने का। तो अब Berlin पूरी तरीके से तैयार हो जाता है सूट बूट में और वो अब डायरेक्टर की वाइफ से मिलने के लिए जाने वाला था। लेकिन तभी यहाँ पर Berlin को प्रोफेसर का कॉल आता है और प्रोफेसर Berlin को बताते हैं कि जो लालची फादर था वो प्याला लेकर जा चुका है, वो पेरिस के लिए निकल रहा है और वो उसकी जांच कराने वाला है। तो अब ये बात सुनकर Berlin भी काफ़ी डर जाता है। Berlin को पता था कि उनका प्लान फ्लॉप हो सकता है, तो अब किसी भी तरीके से Berlin को उस फादर के पास से वो प्याला वापस लेकर आना था। लेकिन अब यहाँ पर Berlin के पास दो ऑप्शन थे, एक तो Berlin उस फादर के पास जाकर वो प्याला ले आता या फिर Berlin डायरेक्टर की वाइफ को पटाने के लिए उसके पीछे चला जाता। तो अब Berlin दोनों में से क्या चूज़ करेगा? हाँ, Berlin चूज़ करता है अपने प्यार को। Berlin डायरेक्टर की वाइफ को पटाने के लिए उसके पीछे चला जाता है और फादर के पास से प्याला वापस लाने का काम Berlin रियो को दे देता है। Berlin रियो से कहता है कि किसी भी हाल में तुम फादर के पास जाओ और उसके पास से वो प्याला लेकर आओ। तो इसी तरीके से पहला एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है। तो अब एपिसोड टू में क्या होगा, आगे क्या होगा, सब कुछ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगले एपिसोड्स देखने के लिए। तो अगर वीडियो पसंद आया और एक्सप्लेनेशन पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।